स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर electronic mechanic theory second year के सीबीटी एग्जामिनेशन क्वेश्चंस की सीरीज में। आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे पार्ट नंबर 19। इसके पहले के पार्ट्स आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से जाके आप उन सभी पार्ट्स को अच्छे से ज़रूर स्टडी कीजिएगा। एक एक क्वेश्चन को हमने आपके लिए अच्छे से एक्सप्लेन किया है, साथ में इमेजेज वगैरह भी जितनी रिक्वायर्ड हुई हैं ज़रूर हमने वीडियोज़ में रखी हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके इस तरह से बेल आइकन को दबा लीजिएगा, साथ में वीडियो को लाइक व शेयर भी जरूर कीजिएगा। और लास्ट में एक बोनस क्वेश्चन है आप सभी के लिए, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना बहुत ज़रूरी है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बाकी सब्जेक्ट्स की प्लेलिस्ट मिलेगी, उनकी भी आप तैयारी अच्छे से कर सकते हैं चैनल के माध्यम से ही। स्टार्ट करते हैं 201 नंबर क्वेश्चन से। इसके बाद आपका एक पार्ट और आएगा और आपका यहाँ पे Employability Skills 2nd year पूरा क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। टोटल 20 पार्ट में आपके 500 से ज़्यादा क्वेश्चन कराए जा चुके हैं। क्वेश्चन है यहाँ पे 201 number, what the full form of the abbreviation NTSC। तो एनटीएससी का फुल फॉर्म यहाँ पे क्या है, एनटीएससी का फुल फॉर्म होता है आपका national television system committee. National television system committee याद कर लीजिए आप लोग। नेक्स्ट है question, what the name of LED monitor part marked as X. ये आपका एक एलईडी मॉनिटर, इसमें जो एक्स वाला पार्ट है ना, इसका आपको नाम बताना है क्या है। ये कलर फिल्टर है, हॉरिजॉन्टल फिल्टर है, वर्टिकल फिल्टर है या क्रिस्टल मॉलिक्यूल्स हैं, यानी क्रिस्टल्स हैं। तो ये आपके क्या हैं, option number D crystal molecules. यहाँ पे आप देख सकते हैं, या इसी को लिक्विड क्रिस्टल भी कह सकते हैं एलईडी के केस में, ठीक है। क्रिस्टल मॉलिक्यूल्स हो गए। ये आपका यहाँ पे टीएफटी सबस्ट्रेट है, ठीक है। और ये लोअर पोलराइजर, ये अपर पोलराइजर यहाँ पे लगाया गया है। तो ये पार्ट्स के नाम आप याद कर लीजिए इसमें। तो फिलहाल ये क्या है आपका क्रिस्टल मॉलिक्यूल। नेक्स्ट है question, what the full form of the abbreviation HPT। HPT का फुल फॉर्म क्या है, तो उसे हम लोग बोलते हैं हाई पावर ट्रांसमीटर। क्या बोलते हैं, हाई पावर ट्रांसमीटर। और एलपीटी को क्या बोलते हैं, लो पावर ट्रांसमीटर, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका, option number C, high power transmitter. 204 number question है, which term is related to the information about hue and saturation of a colour. कौन सा अवधि, ठीक है, यहाँ पे टर्म मतलब कौन सा टर्म जो है रंग और एक रंग की संतृप्ति के बारे में जानकारी से संबंधित है। ल्यूमिनस, क्रोमिनेंस, रेजोनेंस या फेरो रेजोनेंस। तो देखिए यहाँ पे रेजोनेंस, फेरो रेजोनेंस नहीं सही है, राइट आंसर आपका यहाँ पे क्रोमिनेंस, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। 205 नंबर क्वेश्चन है, what the function of the block diagram. इस ब्लॉक डायग्राम का आपको फंक्शन बताना है क्या है। सैटेलाइट लिंक सिस्टम है, एफएम ट्रांसमिशन सिस्टम है, black and white TV broadcasting system है या कलर टीवी ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम है। तो ये है आपका यहाँ पे black and white TV broadcasting system, ठीक है। क्या है, black and white TV broadcasting system.
नेक्स्ट है question, what the disadvantage of T N display. T N display का एक नुकसान बताना है, डिसएडवांटेज बताना है क्या होता है। तो फिलहाल यहाँ पे टी एन का मतलब क्या होता है आप लोग पहले समझ लीजिए। टी मतलब होता है ट्विस्टेड, एन मतलब होता है न्यूमेन, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका टी एन प्रदर्शन का नुकसान सबसे बड़ा ये है कि लो क्वालिटी कलर रिप्रोडक्शन होगा, कम गुणवत्ता का रंग पुनरुत्पादन यहाँ पे किया जाएगा। ये आपका टी एन डिस्प्ले का एक्चुअल में एक मेजर डिसएडवांटेज आप कह लीजिए। उसी यहाँ I P S display वगैरह इससे बहुत बेहतर होते हैं। 207 नंबर क्वेश्चन है, what the bandwidth used for TV transmission in India. Bharat में टीवी प्रसारण के लिए किस बैंडविड्थ का उपयोग किया जाता है? 5 मेगाहर्ट्ज़, 6 मेगाहर्ट्ज़, 7 या 8 मेगाहर्ट्ज़। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे 7 मेगाहर्ट्ज़ या 7 मेगाहर्ट्ज़। 208 नंबर क्वेश्चन है, what the range of frequencies covered under S band used for TV signal transmission. TV signal transmission में उपयोग किए जाने वाले जो एस बैंड के तहत आने वाली आवृत्ति है उसकी सीमा क्या है? तो उसकी सीमा यहाँ पे होती है 104 मेगाहर्ट्ज़ से 174 मेगाहर्ट्ज़ तक। 209 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, which signal is processed from R Y and B Y signals in colour TV receiver. एक कलर टीवी रिसीवर में आर वाई और बी वाई संकेतों में से कौन सा संकेत संसाधित होता है, प्रोसेस्ड होता है? Luminance signal, chrominance signal, equalising pulse signal या composite video signal. Right answer आपका option number B, chrominance signal. 210 number question है, which function is performed by the section marked X in the TV receiver. ये एक टीवी रिसीवर है, एक्स वाले पार्ट का आपको नाम बताना है क्या है। आर एफ एम्पलीफायर है, वी आई एफ सेक्शन है, एफ एम डिटेक्टर है या सिंक्रोनाइज, सिंक्रोनाइज एंड स्कैनिंग है। तो इसे हम लोग बोलते हैं सिंक्रोनाइज एंड स्कैनिंग, ठीक है। यहाँ पे आप इनके पार्ट्स देख सकते हैं। ये आपका रिसीवर एंटीना, ठीक है, आर एफ ट्यूनर, देन यहाँ पे कॉमन आई एफ एम्पलीफाइंग, ठीक, वीडियो डिटेक्टर, एंड यहाँ पे आपका क्या है, स्कैनिंग एंड सिंक्रोनाइजिंग सर्किट, जिसे हम यहाँ पे सही करने वाले हैं। 211 नंबर क्वेश्चन है, what the inter carrier signal in P A L system for TV transmission. TV transmission के लिए पी ए एल सिस्टम में इंटर कैरियर सिग्नल क्या है? 2.5 मेगाहर्ट्ज़, 3.5, 4.5 या 5.5 मेगाहर्ट्ज़। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी, 5.5 मेगाहर्ट्ज़। 212 नंबर क्वेश्चन है, what the function of tuner in TV receiver. एक टीवी रिसीवर में ट्यूनर का कार्य क्या होता है? ट्यूनर मतलब क्या होता है? चैनल को ट्यून करना, बदलना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा ट्यूनर का कार्य? उसका कार्य होगा select the desired channel signal. Desired channel जो आपको देखना हो आप उस रिमोट से उसे सेलेक्ट कर सकते हैं और उसे देख सकते हैं।
213 नंबर क्वेश्चन है, what the name of dismantled LCD monitor display part marked H X. तो यहाँ पे एक्स पार्ट का नाम क्या है? तो यहाँ पे एक्स पार्ट का नाम आता है पोलराइज्ड ग्लास प्लेट। कौन सा है ये? Polarised glass plate. पीछे हमने इसके फिगर रखने के बाद बताया भी था कि ये क्या है आपका, पोलराइज्ड ग्लास प्लेट्स हैं। अगला क्वेश्चन है, what the sub carrier frequency used in PAL standard for modulating colour difference, uh, difference signals. ठीक है, अब यहाँ पे कह रहा है कि रंग अंतर संकेतों को संशोधित करने के लिए PAL मानक में उपवाहक आवृत्ति का उपयोग क्या होगा। तो सबसे पहले यहाँ जान लेते हैं PAL क्या होता है। फेज अटेंशन या फेज अल्टरनेटिंग लाइन बोलते हैं, सॉरी क्या बोलते हैं, फेज अल्टरनेटिंग लाइन। एक तरह का ये क्या है आपका कलर इनकोडिंग सिस्टम होता है। क्या होता है? एक कलर इनकोडिंग सिस्टम होता है। दो और होते हैं, N T S C and SECAM, S E C M जिसे बोलते हैं यहाँ पे। तो फिलहाल इसकी आवृत्ति कितनी रहती है, 4.43 मेगा हर्ट्ज। अगला 215 नंबर क्वेश्चन है, which is represented by the by saturation in colour TV signal characteristics. Colour TV signal विशेषताओं में संतृप्त द्वारा किसका प्रतिनिधित्व किया जाता है? Purity of a colour, amount of light intensity मतलब प्रकाश की तीव्रता की मात्रा पे, सेवन कलर्स ऑफ रेनबो इंद्रधनुष के सात रंग, या फ्रिक्वेंसी एंड एम्पलीट्यूड आवृत्ति और आयाम। यहाँ पे आपका राइट आंसर है option number A, purity of a colour. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what the function of the block diagram mark X in the TV receiver. अब इसमें ऊपर वाले इस एक्स को पूछ रहा है क्या है, वीडियो सेक्शन है, साउंड सेक्शन है, फिल्टर सेक्शन है या ट्यूनर सेक्शन है। तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे हम लोग sound section. Option number B यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ हमने दिखा भी दिया था, ठीक है, ऑडियो एम्पलीफायर लगे होते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट है question, how many odd fields are scanned in 1 second by the vertical sweep circuit in TV receiver. एक टीवी रिसीवर में ऊर्ध्वाधर स्वीप सर्किट द्वारा एक सेकंड में कितने विषम क्षेत्रों को स्कैन किया जाता है? 25, 50, 625 या 15625। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए 25 या 25। 218 नंबर क्वेश्चन है, which transmission technique produces the wave form with lower side band suppressed for the carrier of TV signal. कौन सी ट्रांसमिशन तकनीक टीवी सिग्नल के वाहक के लिए एक सप्रेस्ड निचले साइड बैंड की सात तरंग का उत्पादन करती है या करता है? ठीक है, चार ऑप्शंस मिलेंगे आपको, यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाता है वेस्टिजियल साइड बैंड ट्रांसमिशन। क्या होता है? वेस्टिजियल साइड बैंड ट्रांसमिशन। ठीक है, ये एक तरह का आपका यहाँ पे एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन के अंतर्गत इसको आप रख सकते हैं। एंड शॉर्टकट होता है इसका वी एस वी। क्या होता है? V S V, vestigial side band. 219 number question है, which scanning method is used in TV receiver with 625 lines. ये बहुत पुराने टाइम की यहाँ बात हो रही है, जो 625 लाइंस होते थे जिसे C C I R six twenty five by fifty कहते थे, ठीक है, ये जनरली आपका 1940 में जो है यूज किया जाता था। तो उस केस में जो उपयोग किया जाता है वो किया जाता है इंटरलेस स्कैनिंग का, ठीक है। ये जो 625 लाइनें होती हैं इसमें आपकी जो 525 लाइन होती हैं वो कैरी करती हैं विजिबल इमेजेज वगैरह, ठीक है, विजिबल, ठीक है, और वह 25 इंटरलेस्ड फ्रेम पर सेकेंड जो है यहाँ पे क्या होती हैं, उपयोग की जाती हैं, ठीक है। राइट आंसर क्या हो गया आपका, option number A, interlaced scanning. Next है क्वेश्चन यहाँ पे, what is included in chrominance signal. Chrominance signal में क्या शामिल है? Inter carrier signal, luminance signal, colour information या composite video signal. Right answer आपका उसमें रहेगा आपका कलर इंफॉर्मेशन, नहीं रंग की जानकारी। 221 नंबर क्वेश्चन है, which in plane switching technology is used in LCD panels for improved contrast ratio. बेहतर कंट्रास्ट रेशियो के लिए एलसीडी पैनल में किस इन प्लेन स्विचिंग तकनीक का उपयोग किया जाता है? सुपर टीएफटी का, सुपर आईपीएस, इनहैंस्ड आईपीएस या हॉरिजॉन्टल आईपीएस का। राइट आंसर आपका option number D, horizontal IPS का। 222 नंबर क्वेश्चन है, what the ratio of primary colour mixing to produce luminance Y signal. Luminance Y signal का उत्पादन करने के लिए प्राथमिक रंगों के मिश्रण का अनुपात क्या रहेगा? तो वो अनुपात आपका रहता है 30% रेड, 59% ग्रीन और 11% ब्लू। ये आपका यहाँ पे रहेगा अनुपात। अगला 223 नंबर क्वेश्चन है, what the bandwidth for SECAM system based on 625 lines. 625 लाइनों पर आधारित सेकैम सिस्टम के लिए बैंडविड्थ क्या है? तो सेकैम का फुल फॉर्म क्या होता है? Sequential coloured memory. क्या होता है? Sequential colour and memory. Right answer हो गया आपका यहाँ पे बी, नाइन हर्ट्ज, ठीक है। बैंडविड्थ क्या रहती है उसके लिए? नाइन हर्ट्ज की। नेक्स्ट है twenty four number, two twenty four question, what the full form of the abbreviation L P T. अभी पीछे आया था एच पी टी जिसका था हाई पावर ट्रांसमि-, सॉरी, हाँ, हाई पावर ट्रांसमिशन। यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा एल पी टी का? Low power transmission.
अगला 225 नंबर क्वेश्चन है, what the bandwidth of P A L D system of T V transmission. TV transmission, TV प्रसारण के पी ए एल डी प्रणाली की बैंडविड्थ क्या है? तो उसकी बैंडविड्थ है यहाँ पे सेवन मेगाहर्ट्ज। राइट आंसर क्या हो गया आपका? Option number C. अब आती है आपकी बारी बोनस क्वेश्चन का आंसर करने की। क्वेश्चन है which function is performed by the transistor in the LED light circuit. LED light circuit में ट्रांजिस्टर द्वारा किस तरह का काम किया जाता है, उसे क्यों छुट्टी? तो आपको बताना है कि जो एलईडी लाइट सर्किट है उसमें ट्रांजिस्टर जो है उसका क्या फंक्शन रहता है। यहाँ पे चार ऑप्शंस आपको मिलेंगे, मिक्सर, ड्राइवर, इन्वर्टर या चॉपर। जो भी राइट आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। साथ में वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा वीडियो को। एंड अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब वाला बटन हिट करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।